चलिए दोस्तों, आप समझते हैं आईएसओ कैमरा सेटिंग में क्या होती है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, ये है आईएसओ का full form. It is the measure of sensitivity of the camera sensor to light. जैसे कि आप जानते हो डीएसएलआर कैमराज में सेंसर होता है जहाँ पे आपका पिक्चर बनता है, तो उसकी सेंसिटिविटी आईएसओ से मापी जाती है। कैमरा में आईएसओ आपने देखा होगा, ये 100, 200, 400, 800, 1600, 3200, 6400, इस तरीके से आपको ये आईएसओ के नंबर्स मिलते हैं। सो, जितना ज़्यादा नंबर होगा उतना बड़ा आईएसओ, जितना छोटा नंबर होगा उतना कम आईएसओ। ठीक है, चलिए अब ज़्यादा आईएसओ और कम आईएसओ के मायने देखते हैं। इफ़ेक्ट ऑफ आईएसओ, आप इस आपको ये ग्राफिक्स दिख रहा है जहाँ पे एक लैंडस्केप पिक्चर है। इसमें आप देख पा रहे हो कि from left to right ISO number आपका बढ़ते बढ़ते क्रमांक में जा रहा है। तो जैसे ISO 100, ISO 200, ISO 400, 1600। तो जैसे मैंने कहा था, जब आईएसओ बढ़ता है तो आपके सेंसर की सेंसिटिविटी जो है वो बढ़ जाती है। तो जब सेंसर की सेंसिटिविटी बढ़ जाती है तो क्या मतलब है, सेंसिटिविटी किस चीज़ के लिए बढ़ जाती है? लाइट के लिए। Okay, photography is all about light, playing with light, painting with light, writing with light. तो जैसे ही आपकी सेंसिटिविटी बढ़ती है तो आपका पिक्चर बन जाता है ब्राइट। ठीक है, अगर आप आईएसओ कम करेंगे, 1800, 800, 400, 200, तो क्या होगा? Sensitivity of the sensor to light decreases, और उसकी वजह से क्या होता है, आपका पिक्चर हो जाता है डार्क। ये देख पा रहे हैं, ये पिक्चर है डार्क, ये पिक्चर है ब्राइट। ठीक है, तो आईएसओ का ये में का, काम होता है, ब्राइटनेस को बढ़ाना या घटाना। दूसरा इफेक्ट जो आईएसओ पिक्चर पे करता है वो है डिजिटल नॉइस। तो दोस्तों डिजिटल नॉइस क्या है, आपने पिक्चर्स में देखे होंगे, आपके फोटोग्राफ्स में देखे होंगे, कई कबार डॉट्स आ जाते हैं, स्मॉल ग्रेन्स आ जाते हैं आपके फोटोज़ में। ओके, तो उसे कहते हैं डिजिटल नॉइस। ये तभी आता है जब आपका आईएसओ बहुत ज़्यादा हाई होगा।
और आईएसओ हाई कब होता है? जब एम्बिएंट लाइट, जो अगल बगल की लाइट है, वो कम होती है तो आपको आईएसओ बढ़ानी पड़ती है। तो ये एक डिसएडवांटेज है आईएसओ ज़्यादा बढ़ाने का। तो आप देख पा रहे हो जब आईएसओ 100 है तो smooth, crisp, clear, sharp picture मिल रही है। जैसे आपके आईएसओ 200, 400, 800, 1600 जा रही है, ये पिक्चर में आप देख पा रहे हो कि ग्रेन्स बढ़ती जा रही है, है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि आईएसओ उतना ही बढ़ाएँ जितना ज़रूरी है, और इसका खास ध्यान रखें कि ग्रेन्स ना आ पाए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, सेकंड टॉपिक पे चलते हैं, चूजिंग द राइट आईएसओ। तो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया, इलस्ट्रेशन बनाया कि कौन से लाइट कंडीशंस के लिए क्या आईएसओ पर्याप्त है। तो ब्राइट सनी कंडीशंस, दोपहर के 12 बजे जब सन एकदम आपके सर पे है तो आपको 100-200 आईएसओ भी सफिशिएंट है, क्योंकि काफ़ी ब्राइट है। अगर क्लाउड्स आ जाते हैं तो मान लीजिए आपको आईएसओ 200 से 400 करना पड़े। बारिश का मौसम है, काले घने बादल छा गए हैं, तो वो आपका आईएसओ 800। सो जैसे जैसे लाइट घटता जाएगा आपका आईएसओ बढ़ाने की नौबत आती रहेगी, ठीक है ना। तो मान लीजिए आप घर पे आ गए तो डिम लाइट है तो बत्तीस सौ I S O हो गया। अभी कैंडल लाइट है सिर्फ घर में, घर की बिजली चली गई है, आपने कैंडल जलाया है, तो अगर उस स्थिति में आपको फ़ोटो निकालना है तो शायद आपको I S O चौंसठ सौ, बारह हज़ार, चौ पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार तक करना पड़ सके, ठीक है। तो अगर आप पूछोगे कितना आईएसओ रखना चाहिए, तो उसका मेरे पास कोई रेडीमेड जवाब नहीं है। वो डिपेंड करता है आपके एम्बिएंट लाइट पे, वो डिपेंड करता है आपके कैमरा के आईएसओ रेंज पे, है ना। तो आपको क्यों लगता है कुछ कैमरास बीस हज़ार में भी आ जाते हैं D S L Rs entry level, और कुछ कैमरास तीन तीन लाख तक भी आते हैं। ओके, सो इसमें आईएसओ परफॉर्मेंस जो होती है महँगे कैमरास की वो बेटर होती है। Of course along with the other features भी होते हैं, लेकिन बेसिकली आपकी आईएसओ परफॉर्मेंस बेटर होती है। इसका क्या मतलब हुआ कि जो आपकी फ़ोटो बारह हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार I S O पे, पे निकलेगी, उसमें ग्रेन्स बहुत कम आएँगे, आपका फोटोग्राफ को डैमेज नहीं करेगा।
चलिए, High ISO is high digital noise, इसीलिए आईएसओ को कहते हैं द नेसेसरी evil. इसकी ज़रूरत तो आपको पड़नी ही है, लाइट तो फ्लक्चुएट कम ज़्यादा होती ही रहती है, लेकिन जब आप उसे ज़्यादा हद से ज़्यादा बढ़ाते हो in comparison to your camera, वो डिजिटल नॉइज़ देती है। ठीक है दोस्तों, सो ये था आईएसओ के बारे में। मिलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, तब तक के लिए हैप्पी क्लिकिंग।